बस सबसे प्रार्थना है, देखो आप कृपा करके लाडली जी की कृपा से यहाँ आए हो तो बिना कृपा के नहीं आना होता। आप टाकीज में जा सकते हो अपने पैसे के बल से, लेकिन संत समागम पैसे के बल से नहीं कर सकते। ये केवल अब मोई भाव भरोसा हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिले नहीं संता। अगर संत समागम मिला है आपको तो इतनी बात हमारी मान लेना, शराब पीना, मांस खाना, पराई स्त्री के साथ बेविचार करना, जुआ खेलना और दूसरे की धन की चोरी करना, इन पाँच चीज़ों से बच जाओ और राधा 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 जैसे हो वैसे ही तुम्हें भगवान स्वीकार कर लेंगे। निश्चित तुम सुखी हो जाओगे। हमारी बात मान लीजिए, बात में सारी बात छुपी हुई है। ये हमारी प्रार्थना में आपसे कुछ लेला देला नहीं। अगर आप ये ऐसे गंदे आचरण नहीं करोगे और राधा राधा तो हमारी लाडली जो बहुत कृपाल है, करुणा समुद्र है। आप कैसे बताएँ, ने कहूँ न रिस कहूँ भूल हूँ न होत सके, रहे तो प्रसन्न सदा ही मुखहास। ऐसी सुकुमारी प्यारे लालजू की प्राण प्यारी, धन्य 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 तेई जे इनके उपास। वो धन्य है जिसके मुख से निकलता है राधा राधा राधा। खूब नाम जप करो, अच्छे आचरण करो और इसी जन्म में दुख निवृत्त हो जाए, दुख नाम की चीज़ न रह जाए और भगवत साक्षात्कार हो जाए, यही जीवन का लाभ है। अब जैसे हम कहते जाओ अच्छा हो गया, अब तुम्हारा कर्म ऐसा सुकृत जमा है, अब वो फिट हो गया हो गया, आपने सोचा बाबा ने कहा हो गया, नहीं, तुम्हारा कर्म है शुभ, इसलिए हो गया। और अब जैसे आए हो चल के दर्शन, ये भी तो कर्म हुआ ना, मंगल कर्म हुआ ना, संत दर्श जिम पातक नहीं, एक एक कदम पुण्य हुआ ना, अब कोई भी काम बन जाए तो उसमें बाबा नहीं है, उसमें तुम्हारी श्रद्धा है, तुम्हारे कर्म है, तुम्हारा भाव। हम किसी किसी को भाव देख के हमें पैर छूने का मन होता है। शाम के रात्रि का नौ बजे से वो आदमी खड़ा है दर्शन के लिए, हम आएँगे तीन बजे, नौ बजे से खड़ा है, दस ग्यारह बारह एक दो तीन, छह घंटे आदमी केवल खड़ा है और दर्शन कितने मिले, ऐसे निकल गए बस। लगता है प्रणाम करो। जैसे लोग वो उनसे पूछते हैं ना, वो क्या ऐसे बातचीत को, हाँ वो जब बोलते हैं ना कि मैं हम तो नौ बजे से आ गए थे, हम तो हैदराबाद से, तो पूछा हैदराबाद कहाँ है? बोले बहुत दूर हैदराबाद, ये आसपास मथुरा ब्रज का। चलो बात, इतनी दूर से केवल एक साधु को देखने आया है, ये उसका कितना महान कर्म है। अब उसका काम बना दे तो उसमें हमारी थोड़ी कोई बात है, उसका जीवन लग गया, वो अपने जीवन में निश्चय करके इतना कष्ट सह के आ रहा है, अब उसका मंगल होना तो निश्चित है, क्योंकि वो तप कर रहा है, वो धाम आया महारानी जी के, वो महारानी जी के संबंध के भाव से तो आया, हमारा क्या मतलब है, हम कौन है? श्री जी के इसी भाव से तो आए हो कि भगवान के भक्त है, प्रभु के संत है, इसी भाव से आया, ये भाव तुम्हारा मंगल करता है। तो इसलिए खूब अच्छे आचरण करो, नाम जप करो, मंगल ही मंगल है। और सबसे प्रार्थना है कि कुछ देर ही सही नाम ज़रूर जप करो, हमारी बात प्रार्थना मान लो। जैसे कोई बहुत मीठी चीज़ लगती है तो लगता है यार अपने प्रियजनों को सबको दें, आप सब हमारे प्रियजन हो, प्रियाजों ने ना भेजा होता तो आप हमारे सामने नहीं आ सकते, पक्की बात है।
प्रियाजू ने आपको पास किया तब आप यहाँ आए। फिर आप फेल ना हो, पास ही होते चले जाओ हर जगह। उसके लिए नाम जप ज़रूरी है। गंदा नशा मत करो, गंदे आचरण मत करो, गंदा व्यवहार अगर करोगे तो नाम जप होगा ही नहीं, और जो होगा वो अनुभव में नहीं आएगा। अच्छे आचरण करो, दूसरों को सुख प्रदान करने की भावना करो, भले ना प्रदान कर पाओ, सुख प्रदान करने की भावना करो और नाम जप करते रहो। और जो कार्य कर रहे हो, नौकरी, व्यापार, पढ़ाई, लिखाई, ये सब करो और उसे प्रभु को समर्पित कर दो, पक्का मंगल हो जाएगा। ये आशीर्वाद, ये सब ये सब बाहरी व्यवहार। ठोस कार्य में आओ जो तुम्हें कोई हिला ना सके, तुम्हें कोई परास्त तक ना वो तुम्हारे कर्म होंगे। हमारी सियाजू का क्या वेश, हमारे रामजू का क्या वेश, जगत पावन मंगल करने वाली लीलाओं का क्या उद्देश्य, ये मनोरंजन नहीं है। भगवान का चरित्र तो भाव में डुबाने के लिए ये महत अपराध है। भगवान के पावन चरित्रों को देखकर समाज आंसुओं से भींग करके आनंद मगन, दिन भर वही बात गूंजे। अगर अभिनय कर सकते हो तो ऐसा अभिनय करो कि दिन भर वही गूंजे कि वाह, जिनकी आहार में वृत्ति आसुरी है खान पान जिनका आसुरी है, जिनकी भोग में प्रवृत्ति है, धन, यश, ये प्रधान वृत्ति है, वो हमारे भगवान का लीला अनुकरण कर ही नहीं सकते। भगवान की चाहे जितनी वर्ष की भूमंडल में रहने की अवधि हो, वो हर समय नौ किशोर रहते हैं। दाढ़ी मुझे भगवान में नहीं थे। नौ किशोर अवस्था, सोलह तक ही रहते हैं। ऐसा नहीं कि भगवान बाईस के हो गए, पच्चीस के हो, हज़ार वर्ष भले राज्य किए हो, पर नौ किशोर, नौ किशोरी ही रहते हैं, क्योंकि भगवान सच्चिदानंद बप्पू हैं, कोई पाँच भौतिक शरीर नहीं है। कुछ इस वेश के रहस्य को ना जान करके, इस वेश को केवल भोग सामग्री प्राप्ति के लिए धारण किया, अब उनके तो आचरण वही होंगे ना, अब उनको आप दिखा करके जो सत्य मार्ग पर चलने वाले हैं, उनका मिटिया मेट कर दिया। अब नई पीढ़ी जब देखेगी, संत का मतलब ये तो ये जो हमारे दुख हैं, विपत्तियाँ हैं, ये सब नष्ट हो जाएँगे। यदि हम ये दृष्टि रखने लगे कि कभी मुझे सेवा का अवसर मिले, जो असहाय हैं, जो असमर्थ हैं, ऐसे मान लो पशु है, अब वो क्या कहाँ दवाई मांगेगा, कहाँ इंजेक्शन, अब उसका पैर टूट गया है, उसको ले जाए जहाँ पशु अस्पताल, उसको दवाई करवाएँ, उसको जब तक थोड़ा ठीक ना हो जाए तो उसको खान पान की भगवान रीत जाएँगे। सच्ची मानिए, पर ये बातें सबकी समझ में नहीं आएँगी। अगर ऐसे भाव से चलो तो पूर्व का जो अशुभ कर्म है वो नष्ट हो जाएगा। वो अशुभ कर्म ही हमें दुख देता है, अशुभ कर्म ही दुख देता है। ये जो हमें भुलावे में डाला जाता है ना कि हम ये कर देंगे तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। या हम मतलब बिल्कुल अनुभव की बात कहते हैं, इस भुलावे में कभी ना फंसो, बिल्कुल इन बातों, अपने कर्म को शुद्ध भाव से करो, किसी से आशीर्वाद मांगने की ज़रूरत नहीं है। भगवान सबके हैं, जैसे हमारे हैं ना वैसे तुम्हारे हैं। तुम्हारी दृष्टि में भगवान के प्रति पक्षपात लग सकता है, कि भगवान इनको ज़्यादा चाहते हैं, हमको नहीं। लेकिन उस माँ से पूछो, जिसके चार लड़के दो कमाते हैं, दो ऐसे ही हैं। उस जब भोजन परोसेगी तो चारों को बराबर पर ऐसे ही भगवान कहते सब मम प्रिय, सब मम उपजाए। तुम सब मेरे बच्चे हो। पर भगवान से विमुख होकर गलत आचरण करोगे तो वही माया पीट रही। कभी दरिद्रता, कभी विपत्ति, कभी दुख, कभी पश्चाताप, कभी शोक, जन्म, मरण, इसलिए सावधान हो जाओ।
संसार में इतनी दरिद्रता और इतने कष्ट क्यों हैं? क्या ये हमारे पिछले कर्मों का फल है या ये हमारे पूरे परिवार को भोगना पड़ेगा? तथा सच्ची शांति कैसे प्राप्त होगी?
हमारे कर्म से ही ये सब परिणाम आता है। अब खेती तो बहुत अच्छी उपजाऊ है, लेकिन आपने मेहनत नहीं की, बीज नहीं बोया, खाद नहीं लगाई, रक्षा नहीं की तो भीख ही मांगनी पड़ेगी, फिर आपको है तो खेती। तो कर्म भूमि है, यहाँ जैसे भी शुभ अशुभ कर्म करोगे, आपको वैसे ही फल भोगने पड़ेगा। ये पीछे की खेती है, जो अभी भोग रहे हो। अब संभाल लो, अब संभाल लो तो वर्तमान भी आनंद में होगा और भविष्य भी आनंद में होगा। हम कोई पशु नहीं कि हम केवल पीछे का ही भोगते रहे और उसी के अधीन रहे। नाम जप करो भगवान का और दूसरों को सुख पहुँचाने की भावना करो, अभी दरिद्रता नष्ट हो जाएगी। पक्का समझ लो। जिसको धन चाहिए, हम तुम्हें आंतरिक बात बता रहे हैं। जो है, जितना है, उसी से माता पिता भाई बंधु और आए हुए अतिथि और किसी एक बाहरी दुखी जिससे हमारा कोई मतलब नहीं, उसको सुख पहुंचाना शुरू करो, फिर देखो दरिद्रता नष्ट ना हो जाए तो हमें बता देना। किसी एक भूखे को दो रोटी देना शुरू करो, किसी एक ऐसे दुखी को सहयोग करना शुरू करो, देखो आपकी उन्नति शुरू हो जाएगी। हम कैसा चाहते हैं, किसी एक का छीनने को मिल जाए तो हम सुखी हो जाए, किसी एक को हम दुखी कर दे हम सुखी हो, ये सर्वनाश की बातें हैं, वही हमको भोगना पड़ता है। अगर हम धर्म से चले तो सर्वलोक महेश्वर भगवान, ऐसा नहीं कि वो देख, एक सेकंड भी कोई ऐसा नहीं है जिसको भगवान नहीं देख रहे हैं, मान लेना एक सेकंड भी ऐसा नहीं है कि वो तुम्हें देख नहीं रहे, वो अनंत नेत्रों वाला अनंत स्वरूपों में विराजमान है। सही ढंग से चलो, पीछे की बिगड़ी बना लो, आगे का मंगलमय मार्ग हो जाएगा।